हाइप व्यूलrick engineering अगें तो आज मैं बात करनेवाल हो मोबाइल फोन की कोई फोन आपके पास iPhone है चाये आपके पास Android और सैंसंग पोको कोई भी आपके पास फोन है तो उसमें after some usage आपको hanging की प्रॉबल्म होता है screen freeze हो जाती है यह problem काफी common है और इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि आप धंक से इसको use नहीं करते हैं अब मैं आपको देने वाला हूँ 7 tips 7 tips 1,2,3,4,5,6,7 7 tips जिससे आपको यह hanging problem कभी भी नहीं होगी आपके mobile phone में पूरा वीडियो एंड तक जूर देखें 7 tips पे गौर करें क्यों करने चाहिए यह पूरा बताऊंगा तो स्टाट करते हैं आज का वीडियो लेट्स डू इट तो friends सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि mobile में hang problem होता क्यों है तो इसका सीधा relation रेम से random assess memory जो हमारे phones की RAM होती है 2GB, 4GB, 6GB, 8GB depend करता है अगर lower end है तो 2-4GB होगी ज्यादा heavy है तो 8GB होगी iPhone में काफी अच्छी RAM बताए जाती है 3GB, 4GB जो भी है जो भी आपकी RAM है वो एक आपको मालूम होना चाहिए और उसको कभी भी आपने 50% ज्यादा यूज नहीं करना है जब भी आप उसको cross करते हैं यह basically आपको आपके phone को boost करती है आपकी मेमरी जिसको utilize करके access करता है आपका phone different apps को तो कभी भी आपने उसको 50% से ज्यादा consume नहीं करना है वो कभ consume होती है जब आप बहुत सारा काम करवाते है अपने mobile से तो वो consume होती है और तब hanging की problem आती है तो serious-yther relation इसका RAM से है definitely जिसमें ज़्यादा RAM है जिस phone में उसमें ये problem कम आएगी जैसे 8GB RAM आजको 12GB RAM तो जितनी ज़्यादा RAM उतना महंगा phone उतनी कम ये problem आएगी और अब मैं जो बना रहा हूँ video mid segment के लिए बनाता हूँ lower सभी phones की बात कर रहा हूँ lower segment में आपको 24GB RAM मिलती है तो उस case में आपको ये ध्यान जादा रखना पड़ेगा ठीक है तब आप स्टार्ट करता हूँ tips number one tip is live papers काफी लोगों को शौक होता है यूज करने का live paper यूज करते है ना नीचे जैसे phone बढ़ा तो उसमें live चल रहा है कोई animation हो रही है ये शौक किया लोग यूज करते हैं अब इसका बताता हूँ ये जब लगा होता live paper ये काफी आपकी RAM को खाता है मतलब काफी RAM यूज करता है जब आपने live paper लगा रखा है उसके बाद आपने whatsapp खोला और face up को खोला ये चीज़े करने लगे और आपका live paper हमेशा on है तो उस चक्र में क्या होगा आपकी RAM आटमेटिकली अगर आप ज़्यादा आपस नहीं भी उसकर रहें ये आपका live papers को खा जाए तो never use live papers if you want to get rid of this problem कभी भी live paper अपने wall paper मत लगाए static वाला लगाए best है नमबर दो जब भी आप काफी चीज़ें खोल रहे है RAM का हमेशा ध्यान रखे मैंने पहले ही बताया कि आपकी RAM free कितनी है अगर आपकी RAM 50-60% से ज़्यादा use हो रही है तो apps को थोड़ा कम कर दें जैसे आपने एक app खोली, दो app खोली, तीन app खोली उसमें आपकी 50% RAM post शुरू होगी आपकी 2GB RAM है एक GB आपका खोली फड़ा हुआ है फ्री अब उससे आगे आपने कोई app खोली तो सीधा सीधा आपका प्रावलम आने वाला तो RAM को ध्यान में रखते हुए ही apps को खोलें यह दूसरी ट्रिप है अब यह माई Apple Watch यह बोल पड़ी अनुवेस सॉरी नमबर थ्री इंटरेट ब्राउजिंग जब आप करते हैं टीसरी टिप क्या होता है जब आत your Search कर रहे हुए उस समय में जितनी भी apps उस में चल रही है तास्क बार में जाकर है मतलब जितनी भी apps उसको close करने फिर सर्फिंग करें अगर आप वह हैंगिंग प्रॉब्लम से बचना जाते हैं होता कि है जब आप नेट एकसेस कर रहे हैं तो आपका प्रोसेसर आपकी जो सर्च करनी कमांड है मुझे यह सर्च करके बताओ तो मैं यह न्यूस पर रहा हूं उस लिंक पर जाओं यह सब को आप कर रहे हैं नेट के उपर उसमें काफी प्रोसेसिंग लगती है रैम काफी उसमें जब आप यह सब कुछ कर रहे हैं इसके करने के साथ साथ आपने काफी एप्स को रखिया फेस्बूक उठाके खोल दिया इंस्टाग्रम खोल दिया वह भी कंज्यूम करेंगे वह सर्फिंग कर रहें उसके साथ वह चीज़ें खुली हुई है उसका आपने खोल लिया भीच में तो वह चीज़ मत करें जब आप सर्फिंग कर रहें सिरफ वेब सर्फिंग करें बाकि सारी एपस को बंद कर दें जैसे हमारे एपल फोन में सीधा हम जब यह जाते हैं तो वी कैन गेट जैसे हमें हमेशा ध्यान रखता हूं मेरे फोन जब आप मैं आप्स खुली है नहीं आपने क्या करना सिद्धा ब्राउजर पर जाएंगे आप सर्च मारेंगे तो उसे क्या होगा रैम आपकी पहले कंद भी मोरी आपने तीन चार एप्स पहले खोल रखी है और उसके बाद फिर आपने वेब सर्फी शुरू करती है तो हमेशा यह बना ल और जब मैं वह आपस काम हो जाता है तो सभी आपस को जाके बंद कर देता हूं यह हमेशा अदत मनाए तो यह थी आपकी चौथी अब पांचवी टिप एंटिवाइरस अब काफी लोग इस धोके में आते हैं कि एंटिवाइरस हमें डालना है तो मैं परसनल कोई भी एंटि गो sufit और कॉंसर नहीं है तो पता लग जाता है अगर आपको नौलेज है इतना नौलेज है तो आपको रुकॉयरमेंट ही नहीं है आपके फॉन के अंडर क्योंकि रखाते एंटिवाइरस कि पता दूँग को अंटिवाइरस की आंसे ऑप वन पिन डंकानी फिलकाई जो भी आ रही है आड आ रही है आपने देख ली यह एंटिवर्स बहुत अच्छा है आप नो ठाके कर दिया तो वह प्रॉप्लम करेगा डॉंट डू डाट ठीक है यह मेरी आपके पास थी पांच वी टिप अब मैं सिक्स टेप बताने वाला हूं केशे मैमरी कैशे मैमरी क्या होती है फाल्तू की जो चीज़ें आजाती है यह उसी चीज में जहादा बनती है जो आप आप्स आप यूज़ वाट्सएप हर दसपांड मिनट मैं आप वाट्सएप देख रहे हैं ठाक है नंबर दो पर आपका यूज़ वोता है फेसबूक फि में वहां पर जाके हर एक आप की मेमरी पता लगती है कि इसका कैशे और एंड में कई फोन में पूरा कैशे भी दिखादा कि इतना कैशे मेमरी यानि कुड़ा करकट वाले चीज़ें आपकी पड़ी है तो वह क्लियर करते रहें रेगूलर्ली हर दो तिन दिन में अपने जो आप जाधा यूज़ करते हैं इसे वाट्साप उसकी कैशे मेमरी क्लीर कर दें इसमें इसमें अगर आप यह जानते हैं कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो मुझे आइड़ लगता है कि आपके किस लेवल की अपने वीडियो चाहते हैं अगर आप चाहते हैं क्लीरिंग मेमरी कैसे करना है हो सकता है कि इसमें को नहीं बता हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें तो उसके पर वीडियो बन जाएगा डेफिनिटली विकास मैं चाहता हूं यह नौलिज सबके पास हो धंक से यूज़ करेंगे फोन तो आपका कभी भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि जो डोलपर्स हैं सैमसंग है चाहिए अपल है जो भी आपकी कमपनी का फोन है वो कमपनी चाहती है कि कोई अगर प्रॉब्लम सॉफ्टवेर की वज़ए से आपके फोन में आ रही है तो उसको दूर किया जाए नंबर दो चाहती है कि आपका एक्सपिरिंस और अ यू नाइकी एडिशन एपल वाच श्रीज 6 तो इसका वीडियो अंबॉक्सिंग अगर आप रिव्यू देखना चाहते हैं तो प्लीज कमेंड इबॉक्स मिलें कि मुझे पूछना बटता है काई बार मैं डाल देता हूं वीडियो तो टेक में इंट्रस्टे नहीं है इंट इंट्रस्टेट इस एपल वाच कल पर सो मैं ने अस्ट्रेलिया से लिये मैं फ्रेंड आप इस तो इस वाट वाट टू सी दान बॉक्सिंग अन देखने अन इस चैनल एंप्लीज रिव्यू बहुत अच्छी विटनस के लिए बहुत बढ़िया चीज है मैं यूट रिलाज लूं वाली और और कि आज यह दोषि देदी जाता है कि यह कंपनी का फोरी सब मैसे कुछ नहीं है जस्त यूज प्रॉपरली इसको फॉलू करें स्टेप्स को साट तो अ स्टेप्स को फॉलू करें आपको कभी भी हैट कराब्लम नहीं आएके है":句